इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Nadoxin-C Cream एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल त्वचा का संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यह इन्फेक्शन उत्पन्न करने वाले सूक्ष्मजीवों की वृद्धि को रोककर और उन्हें मारकर काम करता है। यह उन विशेष केमिकल मैसेंजरों को बनने से रोकता है जिनकी वजह से त्वचा में लालिमा, सूजन और खुजली की समस्या होती है। Nadoxin-C Cream केवल बाहरी अंगों के लिए है। इसे डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लगाया जाना चाहिए। रोज एक ही समय पर लगाने से आपको इसे इस्तेमाल करना याद रहेगा। इस दवा को लगाने से पहले प्रभावित क्षेत्र साफ और सूखा होना चाहिए। इस दवा को लगाने से पहले और बाद में आपको अपने हाथों को अच्छी तरह धोना चाहिए। जब तक आप कोर्स पूरा न कर लें तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें, चाहे आप बेहतर महसूस कर रहे हों। अगर आप इस दवा का समय से पहले इस्तेमाल करना बंद कर देते हैं तो इन्फेक्शन बढ़ना जारी रह सकता है और वापस आ सकता है या अधिक खराब हो सकता है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में इस्तेमाल की जगह पर जलन, खुजली और लालीपन शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। आँख, नाक या मुंह के साथ सीधे संपर्क में आने से बचें। अगर गलती से संपर्क में आ जाता है तो तुरंत पर्याप्त पानी से धो लें। इस दवा का उपयोग करने से पहले यदि आप गर्भवती हैं तो डॉक्टर को सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।